हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल health tonic में। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे allopathy medicine methoxsalen tablets 20 mg के बारे में। हम इसके बारे में पूरी डिटेल में जानेंगे, जैसे किन किन बीमारियों में इस दवा का प्रयोग किया जाता है, इसका प्राइस क्या है, इसे लेने का सही तरीका क्या है, क्या इसका कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी है, और भी बहुत कुछ जानेंगे। बने रहिए वीडियो में, अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, methoxsalen एक ऐसा मेडिसिन है जिसे लेने के बाद हमारी स्किन की संवेदनशीलता बढ़ जाती है अगर हम इसे लेने के बाद धूप दिखाएं तो, जो कि मैं आगे डिटेल में बताऊंगा कि इसे कैसे यूज करना है। methoxsalen क्रीम, लोशन और टैबलेट के फॉर्म में बनाया जाता है और हम इस वीडियो में methoxsalen tablet के बारे में बात कर रहे हैं। फ्रेंड्स, methoxsalen tablet बहुत सी कंपनियां बनाती हैं, इसलिए ये मेडिकल स्टोर पे कई अलग-अलग नामों से मिलता है। उनमें से कुछ नाम है जैसे melanocyl tablet, Melawin tablet, oxsoralen tablet और भी बहुत से नामों से ये मिल जाता है मेडिकल स्टोर पे। सबका प्राइस अलग-अलग होता है, लेकिन ये सब methoxsalen ही होता है, सबका काम एक ही होता है। और दोस्तों, methoxsalen tablet मुख्य तौर पे सफ़ेद दाग यानी कि vitiligo, leucoderma को ठीक करने के लिए यूज़ में लिया जाता है। पूरे शरीर में कहीं भी सफ़ेद दाग हुआ हो, ये टैबलेट बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क करती है सफ़ेद दाग को ठीक करने में, वापस से स्किन को पहले जैसा कर देती है। हालांकि इसका कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं जो कि वीडियो के अंत में मैं ज़रूर बताऊंगा। दोस्तों, इस टैबलेट को सोराइसिस और एक्जिमा में भी दिया जाता है, लेकिन ज़्यादातर इसे सफ़ेद दाग को ठीक करने में ही प्रयोग किया जाता है। तो अब हम जान लेते हैं कि methoxsalen tablet को यूज कैसे करें, इसका डोज क्या है। दोस्तों, इसका डोज जो डिसाइड होता है वो व्यक्ति के वज़न पर निर्भर करता है, मतलब कि पेशेंट के वेट के हिसाब से इस दवा का डोज तय किया जाता है। जैसे अगर किसी व्यक्ति का वज़न 30 किलो से कम है तो उसे methoxsalen 10 mg दिया जाता है। उसी तरह अगर किसी का वज़न 31 से 50 किलो तक है तो उसे 20 mg दिया जाता है। 52 से 65 वालों को 30 mg, 66 से 80 वालों को 40 mg, 81 से 90 वालों को 50 mg tablet दिया जाता है। फ्रेंड्स, methoxsalen tablet daily लेने की सलाह नहीं दी जाती है। इसे जब भी लें एक एक दिन का गैप देकर ही लें और लेने के बाद धूप दिखाना पड़ता है। अगर आप अपने पूरे शरीर पे धूप नहीं दिखाएंगे तो ये टैबलेट वर्क नहीं करेगी। फ्रेंड्स, इस टैबलेट को लेने के दो घंटे बाद हमें पूरे शरीर पे 20 से 40 मिनट तक धूप दिखाना पड़ता है। और ये टैबलेट लेने से पहले खाना ज़रूर खाइए, खाली पेट इस टैबलेट को नहीं लेना है। और जब भी आप धूप दिखाएं अपनी आँखों को ढक कर रखें, नहीं तो आपकी आँखों का रंग भी डार्क हो सकता है या फिर आपकी आँखों से रिलेटेड और भी कोई प्रॉब्लम आ सकती है। अब हम बात करें इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स की, तो जैसे उल्टी होना या फिर उल्टी जैसा फील होना, नींद न आना, सिर दर्द होना, गला ख़राब होना, आँखों से धुंधला दिखाई देना या फिर शरीर में कहीं भी सूजन होना। ज़रूरी नहीं है कि ये सारे साइड इफ़ेक्ट्स आपको हों, लेकिन इनमें से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आपको हो सकते हैं अगर आप ये टैबलेट यूज कर रहे हैं तो। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अगर कोई सवाल हो तो कमेंट करिए और जाते-जाते चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।